फ्रेंड सारुक खान और रानी मुखर्ची की सुपर हिट मूवी चलते चलते का एक सुपर हिट सौंग गुमसुदा की सूटिंग यहीं भी हुई थी आप देख सकते हैं नीचे स्क्रीन सोट से वीडियो को मैच कर सकते हैं अचलिए आपको दिखाते हैं पूरा वीडियो तो वीडियो में अंतर तक बनी रहीएगा हे फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो बर चैनल भारत दर्सन स्टूडियो और जैसा आपको पता है कि इस वीडियो हमाँ आपको लेकर चलने वाले हैं चलते चलते मूवी का एक खुप सूरत सौंग गुमसुदा की सूटिंग लोकेशन पर दोस्तो सारूप खान और राने मुखर जी की मूवी चलते चलते का एक सौंग गुमसुदा का एक पोर्सन यहाँ पर सूट किया गया था हम आपको आगे दिखाएंगे वो लोकेशन सा बहुत बड़ी colony कह सकते हैं दोस्तों अगर आप यहां पर है और अपने friends को अपने relatives को वीडियो कॉल करके बोले कि मैं इस वक्त foreign में हूँ लंदन में हूँ इंग्लेंड में हूँ तो यकीन मानिए आपका friend आपकी relatives बिल्कुल आसानी से यकीन कर लेंगे क्योंकि इसे Mumbai का foreign य और आपको दिखाएंगे वो सारे angles जहां पर गाने की shooting हुई थी तो चलिए आगे चलते और आपको दिखाते हैं song location दोस्तो हम आपको गाने के सारे scene सारे angle और इजनल गाने के screen shot के साथ मैच करा के दिखाएंगे उससे पहले आप एक बार चार ओर का scene देख लीजिए कि क्यों हमने इसे Mumbai का foreign बोला था और आप खोड़ी फैसला कीजिए दोस्तो हमारी आपसे गुजारिश की ये सारे views जो हम एक बार बिल्कुल अच्छे से गौर से देख लीजिए क्योंकि हम आपको screen shot दिखाएंगे तो आप अच्छे से match कर सके दोस्तो सबसे पहले आप नजर डाली गाने के इन original screen shot पर इने बहुत अच्छे से हर एक कौने को देख लीजिए क्योंकि वीडियो हम original यही scene आपको द दिखाई दे रहा है इसी के ऊपर सारुखान चड़ कर डांस करते हैं एक portion यहाँ पर फिल्मया गया है पीछे की यह building सारी इस गाने में नजर आ रही है आप इन building को बहुत अच्छे से बहुत गौर से देख लीजिए दोस्तों क्योंकि अभी आगे हम आपको गाने की screen shot के स साथ ये वीडियो दिखाने वाले हैं जिससे आप इस पस्ट मैच कर सकते हैं कि किस प्रकार से किन-किन एंगल से यहाँ पर गाने की shooting की गई थी देखे दोस्तों देखने में पूरा लंदन नजर आ रहा है लेकिन अभी हम है मुंबई में मुंबई के हीरा नंदानी पर हम ह जो कि मुंबई का foreign कहलाता है और दोस्तों यहाँ पर जादातर foreigners ही रहते हैं और यदि किसी व्यक्ति को यहाँ पर flat या घर purchase करना है तो कम से कम 3-4 करोड़ रुपए minimum आपके पास होने चाहिए ओके friends तो चली आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं गाने के वो scene जो यहाँ पर फिल्माए गए हैं जैसा कि आप ऊपर लगे screen shot में देख पा रहे हैं इस black pillar पर खड़े होकर सारु खानी यहाँ पर dance करते हैं और black pillar के पीछे का scene भी आप इस पस्ट देख सकते हैं दोस्त गाने की shooting की गई थी उस वक्त ये gate बिल्कुल क्लीन था इसमें किसी भी प्रकार के बेल नहीं लेटी वी थी आगे के scene में जैसा आप ऊपर यह जो नीले दो गुमज देख पा रहे हैं इसे screen shot के साथ मैच कीजिए जैसे screen shot लगा हुआ है पिलर के पीछे दो गुमज आप screen shot में देख पा रहे हैं यही दोनों गुमज वीडियो में भी आप इस पस्ट देख सकते हैं दोस्तों अगले scene में आप देखे screen shot में पिलर के बाजू में लीले कलर का एक रूफ बना हुआ है जो आप वीडियो में भी इस पस्ट देख सकते हैं यही रूफ है जो अभी भी यहाँ पर मौजूद है आप screen shot के साथ इस पस्ट मैच कर सकते हैं दोस्तों इस scene में आप देख सकते हैं सारुख खान security guard का हाथ पकड़े वेचे इस building के सामने खड़े हुए हैं उसमें क्या क्या चीजे गौर करनी हैं आपको हम बता देते हैं देखें बिल्डिंग में ICICI bank का banner लगा हुआ है और security guard के पीछे जो बड़े बड़े pillars है यह जो gate है इनको आपको थ्यान से देखना है इने गौर से देखें दोस्तों क्योंकि वीडियो में इन्हीं चीज़ों को आपको अभी screen shot के साथ मैच करना है यह देखें दोस्तों इसी जगह का यह scene था अभी भी ICICI bank के यहाँ पे मौजूद है और यह जो बड़े बड़े pillars हमने आपको बताये थे यह भी यहाँ पे मौजूद है सामने जो आप gate देख रहे हैं इसी के सामने का यह scene था चलिए हम आपको यही scene screen shot के साथ दिखाते है हमारे दोस्त हमारे भाई gate के सामने खड़े हुए हैं जी जगह पे यह scene था आप screen shot के साथ मैच कर सकते हैं ICICI bank कभी भी यहाँ पर मौजूद है और यह gate भी यहाँ पे मौजूद है gate के पीछे जो बड़े बड़े pillars है यह भी यहाँ पे मौजूद है और इसी building के सामने यह sort film आ गया तो दोस्तों friends इस वीडियो को पूरा देखने के बाद एक बार गुमसुदा गानी का वीडियो संग जरूर देखेगा और वहाँ पर इन locations को जरूर माइंड कीजिएगा और गानी का वीडियो देखने के बाद वापस से यह वीडियो को आप देखेगा आपको बहुत ही मजायागा दोस् अपने दोस्तों के साथ सेयर भी कीजिगा दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर बताएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकॉन को दबाना ना बुलिगा धन्यवाद जय हिन जय भारत